So hi what is up guys, welcome back to the computer mind. तो हमने लास्ट वीडियो में पढ़ा था नेस्टेड if else condition. आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे operators. operators क्या होता है, कैसे उसे लिखा जाता है और कैसे उसे Python प्रोग्रामिंग में यूज़ किया जाता है, इन सब चीज़ों के बारे में इस वीडियो में हम पढ़ेंगे। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो ये है लास्ट हमने प्रोग्राम जब किया था नेस्टेड if else video में, ये सारी प्रोग्राम उसकी है। हमने पूरा प्रोग्राम गिटहब लिंक में भी दिया है और कमेंट में भी कमेंट करके हमने दे दिया है। तो I hope आपको कोड मिल गया होगा। तो और अगर ऐसे ट्यूटोरियल मिस ना करने के लिए और अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब करना, उसके पास वाले नोटिफिकेशन बेल को दबा देना ताकि जो आने वाले वीडियोस के अपडेट है वो आपको मिलते रहे। और हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें कोड पाने के लिए, असाइनमेंट पाने के लिए और हेल्प करने के लिए और डिस्कशन करने के लिए। So link in the description. तो अभी हम क्या करेंगे, चले जूम करते हैं। तो ऑपरेटर क्या है और उसे कैसे यूज़ करते हैं। तो ऑपरेटर मतलब बहुत सारे operators होते हैं, मैथमेटिकल operators हैं, इंग्लिश operators हैं। तो इंग्लिश operators दो तरीके होते हैं, एंड और और। और मैथमेटिकल operators काफ़ी तरीके होते हैं। जैसे कि हमने सीखा था असाइन ऑपरेटर, मैथमेटिकल ऑपरेटर, जिससे किसी भी वेरिएबल में आप कोई भी वैल्यू असाइन कर सकते हो या फिर सेव कर सकते हो, इसे कहा जाता है असाइन ऑपरेटर, जिसके बारे में हमने पहले ही सीखा है बहुत सारे वीडियोज़ में। तो उसे लिखा जाता है एक इक्वल्स टू के सहारे। उसके बाद में हमने if else condition में सीखा था दो इक्वल्स टू operators के बारे में। टू इक्वल्स टू operators के सहारे हम कंपेयर कर सकते हैं, इसे कहा जाता है कंपैरिजन ऑपरेटर। तो इसके सहारे आप दोनों वैल्यू को कंपेयर करके उसका जो कंपैरिजन आता है वो ट्रू आता है या फॉल्स आता है, मतलब कंपैरिजन जो होता है वो इक्वल होता है या फिर नॉट इक्वल, वो आप जान सकते हो। तो इसे कंपैरिजन ऑपरेटर कहा जाता है। और भी बहुत सारे ऑपरेटर है, जैसे कि एडिशन ऑपरेटर या फिर और भी operators होते हैं, डिवाइडिंग ऑपरेटर होते हैं। जैसे मैथमेटिकल में ऐड करने के लिए या फिर डिवाइड करने के लिए जितने भी operators होते हैं उनको मैथमेटिकल operators कहा जाता है। जैसे ऐड करने के लिए प्लस होता है, माइनस भी होता है, आपको सॉरी ये है माइनस भी होता है, और बहुत सारे होते हैं। तो यहाँ पर हम अभी इंग्लिश ऑपरेटर को सबसे पहले समझते हैं। तो इंग्लिश में दो ही operators होते हैं, एक है एंड और दूसरा है और। तो and operator को सबसे पहले समझते हैं। तो यहाँ पर एंड दिया जाता है छोटे अक्षरों में, मतलब स्मॉल लेटर में, ए एन डी। उसके बाद आप स्पेस दो। एंड से क्या होता है ये समझते हैं। तो हम मान लो और एक यहाँ पर वेरिएबल लेते हैं नेस्टेड if else में ही, कोड में ही। अगर आपको याद नहीं ये सारी चीज़ें तो please watch my previous video on nested if else condition. तो यहाँ पर हम वी लेते हैं और एक इक्वल्स टू देते हैं, और ये हम किसी यूज़र से नहीं अपने आप से ये इनपुट देते हैं नाइन।
तो हम चाहते हैं कि यहाँ पर दो कंडीशन दे, अगर वो दो कंडीशन ही फुलफिल हो तभी हम बाकी जितने भी उसके नेस्टेड कंडीशन है वो हम प्रिंट करवाएंगे या फिर नहीं करवाएंगे। तो कैसे करेंगे, एंड देंगे, उसके बाद हमें दूसरा कंडीशन जो हमें देखना है, चेक करना है, वो देंगे। अगर v equals to equals to nine हुआ, मतलब हम कंपेयर कर रहे हैं, ये है कंपैरिजन ऑपरेटर, तो हम कंपेयर भी कर रहे हैं, एक ही साथ हम दो ऑपरेटर यूज़ कर रहे हैं, एक है कंपैरिजन इन दोनों में और एक है and operator जो कि एक इंग्लिश ऑपरेटर है। तो हम चाहते हैं कि अगर दोनों के दोनों ही ट्रू हो तभी ये जो ब्लॉक है वो एग्जीक्यूट हो, अगर एक भी फॉल्स निकल गया तो फिर ना हो। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर राइट क्लिक करते हैं, रन करते हैं। तो आपको ये कोड हमने ज़्यादा मतलब डिटेल में बताया नहीं, क्योंकि नेस्टेड इफ एल्स में ही हमने बता दिया था कि ये कोड कैसे काम करता है, कैसे एग्जीक्यूट करता है, कैसे ये सारी चीज़ें काम करता है। तो I hope you remember this. अगर आपको पता नहीं है तो वो वीडियो देखो पहले। तो यहाँ पर एंटर अ नंबर लिखा है, तो हम क्या करेंगे अभी, हम सबसे पहले एस की वैल्यू देंगे। तो अगर ये फाइव देंगे तभी ये कोड एग्जीक्यूट होगा, तो सबसे पहले फाइव ही देते हैं। इसके बाद ये के का भी वैल्यू मांगेगा क्योंकि जो नेस्टेड कंडीशन है उसके लिए, तो यहाँ पर हम दो देते हैं ताकि हमें टू मिले। तो आप देख सकते हो five and two and high print हो गया। क्यों? क्योंकि ये तो नाइन हमने ऑलरेडी सेव करके ही रखा है, जो कि हमने पहले दिया है प्रोग्रामर से, ना कि यूज़र से इनपुट लेके। और उस यूज़र से जो इनपुट था वो पाँच था और हमने यहाँ पर पाँच ही दिया था, तो इसलिए ये तो मैच हो गया, दोनों जो कंडीशन है वो ट्रू हो गया, फुलफिल हो गया, इसलिए ये जो ब्लॉक था ये एग्जीक्यूट हो गया और उसके बाद वो नेस्टेड कंडीशन में चला जाता है जो हमारा इंटरप्रेटर है। उसके बाद ये आईडी नेस्टेड कंडीशन देखता है, तो नेस्टेड कंडीशन में के इक्वल्स टू टू होता है, इसलिए ये इस वाली ब्लॉक को जो है इसमें जो स्टेटमेंट्स है इस ब्लॉक के अंदर वो प्रिंट करता है, और बाकी जो स्टेटमेंट्स है कंडीशन है वो चेक ही नहीं करता, क्योंकि सबसे पहली वाली जो कंडीशन है वो ट्रू हो गया है। हालांकि हमने पहले वीडियोस में समझा था क्यों ऐसा होता है, क्योंकि एक कंडीशन जब पूरा हो जाता है बाकी सारे कंडीशन को चेक नहीं किया जाता है। I hope you remember. अब देखते हैं कि हम s इक्वल्स टू फाइव नहीं देंगे, क्या होता है उससे। तो यहाँ पर एंटर अ नंबर, राइट क्लिक करते हैं और उसके बाद सिक्स देते हैं, एंटर दबाते हैं, उसके बाद के का वैल्यू हम सेवन देते हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पर सिक्स और हाई प्रिंट हुआ। क्यों? क्योंकि v का वैल्यू तो नाइन है ही, तो फर्स्ट जो यहाँ पर कंडीशन है, सेकंड कंडीशन सॉरी, तो वो तो ऑलरेडी फुलफिल्ड है ही, तो हमें बस फर्स्ट कंडीशन को फुलफिल करवाना था। तो हमने पहली बार जब किया था फुलफिल करवाया था, इसलिए ये जो ब्लॉक है, ये जो कोड है, कंडीशन है, वो एग्जीक्यूट हो गया था। बट दूसरे टाइम में हमने सेवन सिक्स दिया इसका वैल्यू, सबसे पहले एस देते हैं उसके बाद के, तो हमने सिक्स दिया था इसका वैल्यू, इसलिए फाइव ये नहीं था, ये सिक्स था, इसलिए ये ट्रू नहीं हुआ, ये फॉल्स हो गया, इसलिए इसके अंदर के की जो नेस्टेड कंडीशन थे वो चेक ही नहीं हुआ, ये डायरेक्ट एलिप में चला गया। एलिप में अब एस का वैल्यू इसने चेक किया, तो इसका हमने सिक्स वैल्यू दिया था, तो ये कंपेयर करके इसने देखा कि हाँ ये सिक्स है, तो इसने ये सिक्स प्रिंट कर दिया। उसके बाद कोई भी एलिफ या फिर एल्स कंडीशन चेक हुआ ही नहीं क्योंकि ये ट्रू हो गया था। अगर कोई भी एक कंडीशन ट्रू हो जाए तो बाद में बाकी सारे कंडीशन चेक नहीं किया जाता है। उसके बाद प्रिंट का जो हाई था लास्ट में वो तो होता ही हर बार, इसीलिए यहाँ पर सिक्स आया और हाई आया। सो आई होप समझ गए आप एंड ऑपरेटर कैसे काम करता है। किसी भी दो कंडीशन को अगर एक साथ हमें फुलफिल करना हो तो ही हम एंड यूज़ करते हैं। एंड मतलब दोनों, मतलब बोथ अगर ट्रू हो तभी एग्जीक्यूट करो, अगर उसमें से एक भी अगर फॉल्स हो तो एग्जीक्यूट मत करो। and operator मतलब ऐसा है, मतलब ये एंड ये, मतलब ये जो फर्स्ट कंडीशन, सॉरी ये जो फर्स्ट कंडीशन है ये एंड ये जो कंडीशन है ये, ये दोनों कंडीशन जब पूरा होगा तभी एग्जीक्यूट करो। मान लो कि अभी हमें कोई भी एक कंडीशन अगर पूरा हो तभी हमें देना है, अगर दूसरा कंडीशन पूरा ना हो तो हमें प्रिंट नहीं करवाना है। तो यहाँ पर हम एंड के बदले और एक इंग्लिश ऑपरेटर है उसे यूज कर सकते हैं, उसे कहा जाता है और। तो और ऑपरेटर भी एक इंग्लिश ऑपरेटर है और इसके सहारे कोई भी एक अगर कंडीशन ट्रू हो तभी ये प्रिंट हो जाता है। दो कंडीशन फुलफिल करना ज़रूरी नहीं है यहाँ पर। ये और है, मतलब ये और ये, दिस और दिस, कोई भी एक पूरा करो तो ये पूरा जो ब्लॉक है वो एग्जीक्यूट हो जाएगा। कैसे दे चेक करेंगे, यहाँ पर राइट क्लिक करते हैं, रन कर, सॉरी हमने कुछ गलत कर दिया, डीबग कर दिया। तो यहाँ पर जूम आउट करते हैं, राइट क्लिक करते हैं और यहाँ पर रन करते हैं, तो स्टॉप एंड रन करते हैं। तो यहाँ पर अभी हम क्या करेंगे, हमने जूम आउट कर दिया क्योंकि आपको बेहतर से ताकि दिखाई दे पूरा ब्लॉक पूरा कोड, तो थोड़ा हाई क्वालिटी में देखना ज़रूर। तो यहाँ पर हम पहले फाइव देते हैं, तो फाइव जैसे ही देंगे उसके बाद के का वैल्यू मांगेगा तो एक देते हैं, तो एक देते हैं तो five and one and high हुआ। क्यों? क्योंकि ये ब्लॉक फुलफिल हो गया। तो और मतलब कोई भी एक कंडीशन हो, और v इक्वल्स टू फाइव जो है वो तो पहले से ही पूरा हुआ है कंडीशन, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हो v इक्वल्स टू नाइन दिया है और ये नाइन ही चाहता है, तो ये ऑलरेडी ट्रू है। तो हम इसको फाइव दे या ना दे, फॉल्स करे या फिर ट्रू करे, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ये जो कोड है ये एग्जीक्यूट होगा ही होगा और बाकी सारे कोड चेक नहीं होगा। इसकी जो नेस्टेड कोड है वो चेक होगा के के ऊपर डिपेंड करके, के की जितनी भी हम वैल्यू देंगे, बट बाकी सारे कोड चेक नहीं होगा क्योंकि ये ऑलरेडी फुलफिल हो जाएगा। तो यहाँ पर इसीलिए यहाँ पर फाइव एंड वन आया क्योंकि हमने के का वैल्यू वन दिया था और फाइव इसलिए ये फाइव एंड वन आया और बाकी सारा चेक नहीं हुआ, डायरेक्ट हाई आ गया, यहाँ पर हाई डायरेक्ट आ गया। तो अभी क्या करते हैं, यहाँ पर हम एक काम करते हैं, हम एक दूसरा वैल्यू दे के देखते हैं, फाइव ना देख के। तो यहाँ पर अभी हम फाइव के बदले सेवन देते हैं और उसके बाद के का वैल्यू हम दो देते हैं। तो आप देख सकते हो हम के का वैल्यू दो दिया और फाइव के बदले सेवन दिया, फिर भी ये five and two and high print हो गया। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ऑलरेडी एक स्टेटमेंट फुलफिल्ड है इस And v equals to nine के द्वारा। और और का मतलब है कोई भी एक कंडीशन अगर फुलफिल्ड हो, अगर ट्रू हो तो वो कंडीशन ट्रू हो जाएगा, पूरा जो कंडीशन था वो ट्रू हो जाएगा और वो ब्लॉक एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो वो ब्लॉक एग्जीक्यूट हो गया और उसके बाद जो नेस्टेड इफ एल्स कंडीशन है वो चेक किया गया। तो के इक्वल्स टू हमने दो दिया था, इसलिए ये टू प्रिंट हो गया, इसलिए ये दोनों प्रिंट हो गया और बाकी जो जितने भी कंडीशन थे वो चेक नहीं किया गया क्योंकि इफ़ जो कंडीशन था वो पूरा हो गया। तो आई होप आप और समझ गए कि एंड मतलब जब तक ना दोनों कंडीशन फुलफिल्ड हो, ट्रू हो, तब तक वो जो पूरा कंडीशन है इफ़ हो या फिर एल्स हो या फिर एलिफ हो तो वो प्रिंट नहीं होगा। बट और का मतलब है कोई भी एक कंडीशन अगर फुलफिल्ड हो जाए तो वो फिर वो जो पूरा कंडीशन है उसे एग्जीक्यूट कर देता है। So this is how and and or operator works and this is how we use in condition. So हम बाद में देखेंगे लूप में कैसे इसे यूज़ करते हैं, बढ़िया बढ़िया कोड बनाएंगे, गेम बनाएंगे पाई गेम से। तो अगर आप फॉलो नहीं करते हमें इंस्टाग्राम पे या फिर टेलीग्राम ग्रुप हमने ज्वाइन नहीं किया है तो please link in the description follow करें। इंस्टाग्राम पे बहुत सारी अपडेट देते हैं और टेलीग्राम पे हम डिस्कशन करते हैं, कोड शेयर करते हैं। और ऐसे वीडियोस के अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब करना मत भूलना और बेल आइकन को दबाना मत भूलना ताकि आगे आने वाले वीडियोज़ के अपडेट आपको मिलते रहे। तो यहाँ पर आप समझ गए operators का काम। बाद में हम देखेंगे आगे आने वाले वीडियोस में डिबगिंग कैसे करते हैं और उसके बाद हम देखेंगे कैसे लूप को यूज़ करते हैं और उसके बाद प्रोग्रामिंग के द्वारा हम गेम बनाएंगे Python के द्वारा। बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार चीज़ें हम सीखेंगे। सो हमारे चैनल पे बने रहिए। Have a nice day, bye bye.